Now we will learn how behavior experienced as challenging can be managed. So there may be social stress and violence affect children. अब देखिए, जो आप आम तौर पर बच्चों के रवैयों को देख रहे हैं तो हमेशा सूरत हाल एक जैसी नहीं रहती। कभी उनके ऊपर सोशल स्ट्रेस भी आ सकता है, ख़ास तौर पे जो डिसेबल बच्चे हैं या मुख्तलिफ़ एथनिक ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं, मुख्तलिफ़ शहर या ज़िले से ताल्लुक़ रखते हैं, तो कुछ बच्चे जानबूझ के उनको तनकीद का निशाना बनाते हैं या वो ग्रुपिंग कर लेते हैं, एक साइड पे हो जाते हैं, उसको अलग और आइसोलेटेड कर देते हैं। इस तरह की चीज़ें जो हैं वो सोशल स्ट्रेस डालती हैं बच्चों पे। और फिर जैसे मैंने अर्ज़ किया कि अगर आप उनको एहतियात के साथ देखते नहीं रहेंगे तो हो सकता है वो मुख्तलिफ़ बच्चे को नुकसान भी पहुंचाएं। अक्सर मॉब माइंड जो आपने एक सुना होगा साइकोलॉजिकल फनोमेना है कि जब कुछ लोग इकट्ठे हो जाते हैं तो फिर वो अच्छा बुरा नहीं सोचते, फिर वो ये सोचते हैं कि जो दूसरे कर रहे हैं बस हम वही करेंगे, क्योंकि वो सबकी ज़िम्मेदारी बन जाएगी और किसी एक को उसका ज़िम्मेदार नहीं ठहराया जाएगा। तो ऐसी सूरत में अगर बच्चे किसी को अलग करें किसी भी वजह से तो फौरी तौर पर उसका नोटिस लिया जाएगा और उनको बताया जाएगा कि वो किसी तरह से भी अलग नहीं हैं, वो आपका हिस्सा हैं, आपकी टीम है, आपकी क्लास में हैं, और अगर उसके अंदर कोई मुख्तलिफ़ सलाहियत है तो उनके अपने अंदर भी मुख्तलिफ़ सलाहियतें मौजूद हैं, मुख्तलिफ़ खूबियाँ खामियाँ हैं, जिसकी वजह से हम सब अपने अंदर जो सिमिलर चीज़ें हैं उनको तलाश करते हैं और जो मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं उनको एक्सेप्ट करते हैं, ना कि हम उनका मजाक उड़ाते हैं या उसके लिए बुरा महसूस करते हैं। सो, इस आ, सारे सिलसिले में एंटी सेक्टेरियन एक्टिविटीज़, अब देखिए दूसरे मुल्कों में तो ये है कि लोग मुख्तलिफ़ मज़ाहिब से आते हैं, मुख्तलिफ़ मुल्कों से आते हैं, तो उनके अंदर बड़े इख्तलाफात हो सकते हैं। कोई मुस्लिम्स हैं, साथ क्रिश्चियंस हैं, साथ जूस बैठे हुए हैं, तो कोई कोरियन है, कोई जापानीज़ है, कोई इंडियन है। तो जब लोग इकट्ठा बैठते हैं तो वो दूसरों के कंट्रीज़ को और उनके रहन सहन को या उनके रंग को या नस्ल को बच्चे मजाक ठहरा सकते हैं, क्योंकि वो फिर उनको समझते भी तो नहीं है ना, उन्होंने अपने घर में वैसे दूसरे लोग नहीं देखे होते, तो वो कुछ पूछ भी सकते हैं, सवाल भी कर सकते हैं। लेकिन जब हम पाकिस्तान के हवाले से बात करते हैं तो यहाँ भी माशाल्लाह बहुत डाइवर्सिटी है, मुख्तलिफ़ कल्चर्स हैं हमारे, हमारे ज़िले, हमारे सूबे, हमारे इलाके, हमारी रिवायात, ये सब मुख्तलिफ़ हैं। तो जब इकट्ठे मिल के बैठे और मुख्तलिफ़ मसालिक से ताल्लुक़ रखने, जो सेक्ट्स जिनको हम कहते हैं, मसालिक से ताल्लुक़ रखने वाले बच्चे जब इकट्ठे होते हैं तो वहाँ भी हमने उनके अंदर टॉलरेंस क्रिएट करनी है। उनको बताना है कि जिस तरह का उनका तरीका है हमें उसको वैसे ही एक्सेप्ट करना है, ना उसका मजाक उड़ाना है, ना उसको हकारत की नज़र से देखना है और ना हमने उनको बुरा समझना है।
अब यहाँ कुछ तो सेक्ट की बात हो गई, कुछ ऐसे बच्चे हैं जो आप देखिए रेफ्यूजीज़ हो सकते हैं या यतीम खानों से, असाइलम से आते हैं, जहाँ ज़ाहिर है उनके पेरेंट्स नहीं थे तो कुछ इस मजबूरी से या वो दूसरे इलाकों से शिफ्ट करके आए हैं, उनके रहने सहने के तरीके भी मुख्तलिफ होंगे, उस तरह से उनको वालिदैन की सपोर्ट भी नहीं होती। और थोड़ा सा आपको पता है ऐसे बच्चे जो इस तरह के माहौल में रहते हैं वो दूसरों से इतना जल्दी घुलते मिलते भी नहीं, शर्मीले होते हैं। तो हमें चाहिए कि हम बच्चों को इस तरह के बच्चों के बारे में एनकरेज करें कि वो उनके साथ फ्रेंडशिप करें, उनको बताएं कि उनको आपकी मदद की ज़रूरत है, आपकी हमदर्दी की ज़रूरत है, आप इनके साथ खेलें, इनको अपना दोस्त बनाएं, इनके साथ अपनी चीज़ें शेयर करें, क्योंकि ये भी आप ही जैसे बच्चे हैं। और उनको बताएं कि भाई इसके पेरेंट्स नहीं हैं ना, तो फिर आपके पेरेंट्स हैं, आपको ज़्यादा चीज़ें मिलती हैं, आपने उनके साथ शेयर करनी है ताकि वो भी खुश हों और उनको लगे नहीं कि उनके पेरेंट्स नहीं हैं। Then assumptions combining gender and ethnic group, जितने भी इख्तलाफात हैं उनमें जेंडर का इख्तलाफ भी हमेशा हमें मजबूर करता है कि हम बच्चों के बिहेवियर्स को वॉच करते रहें, देखते रहें। जेंडर का इख्तलाफ भी इस तरह का हो सकता है कि लड़के जो है चूँकि वो ज़्यादा हाइपर एक्टिव भी होते हैं लड़कियों के मुकाबले में, तो वो मार कुटाई भी ज़्यादा कर सकते हैं, लड़कियां थोड़ी हल्की सबमिसिव हो सकती हैं। तो वहाँ भी हमने उनको बराबरी भी सिखानी है, इत्तफाक व इत्तेहाद भी सिखाना है और बताना है कि भाई वो बच्चियाँ हैं या आप बच्चे हैं, तो दोनों सूरतों में हम जो कुछ सीख रहे हैं हम सीख सकते हैं, हम हम सब काम कर सकते हैं, लेकिन हमारे अंदर मुख्तलिफ सलाहियतें हो सकती हैं, उनको हमें एक्सेप्ट करना है और अपने बिहेवियर्स को बेहतर करना है और किसी को किसी के लिए डिसरिस्पेक्टफुल नहीं होना, ख्वाह बच्चियाँ हों वो बच्चों के लिए ना हों और बच्चे हों तो वो बच्चियों के लिए ना हों, बल्कि सब मिलजुल के रहें और किसी चीज़ में किसी को हकीर ना समझें या अपने से बरतर ना समझें, ताकि उनके अंदर एक इक्वल जो है और वो जो इक्वालिटी की सोच है वो पैदा हो जाए। और जब वो बड़े होंगे तो भी ये तफर्रुकात जो हम बचपन में हम उनको कर्ब करेंगे, बड़े होके भी वो इस तरह के इख्तलाफात से बाज रहेंगे।